Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम ये वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो बना रहे हैं। मेरे एक व्यूज ने रिक्वेस्ट की थी कि मैम सलवार जो होती है उसके पोचे पीछे की तरफ घूम जाते हैं, उसका समाधान हम बताते हैं आपको। और उन्होंने ये भी बोला था कि सूट की चौक जो हम फोल्ड करते हैं उसमें बड़ी दिक्कत होती है सी फॉर्म के कपड़े में, तो वो भी मैं आपको अगली वीडियो बताऊंगी। तो आज मैं पहले ये salwar ki Mohri पीछे की तरफ क्यों घूमती है वही समाधान आपको समझाने वाली हूँ। तो वीडियो पूरी देखें, बीच में कट ना करें, छोटी वीडियो है। और ऐसे ऐसे सवाल आप हमसे करते हो तो हमें बहुत खुशी मिलती है। तो आज हम उसका जवाब आपको अच्छे से समझाएंगे। तो चलिए, उसके लिए ये सलवार है, इसके मैंने पोचे बना रखे हैं और कलियां भी जोड़ रखी है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये देखिए ऐसे होते हैं और ये ऐसे घूम के आगे की तरफ आ जाते हैं। जो पीछे का जोड़ होता है poncha का, वो घूम के आगे की तरफ। उसके लिए तीन बात है, उसका हमें तीन बातों का ध्यान रखना होता है। उन, उनको हम नज़रअंदाज कर देते हैं, तभी हमसे ये गलती हो जाती है और पांचे आगे की तरफ आ जाते हैं घूम के, और एक ही पैर के आते हैं, दोनों के नहीं। तो उसके लिए देखो ये बेल्ट है, इस पे बताऊंगी मैं आपको। सबसे पहली गलती हमारी यहीं से होती है, बेल्ट से। तो इस पे मैंने ये टुकड़ा जोड़ रखा है, ये छोटी पड़ रही थी। तो इसको देखिए ऐसे चार बार फोल्ड करें और कट लगा लें, और एक कट हम लगाएंगे बीच में जहां हमारी दो प्लेटें पीछे डलेंगी, और एक कट ये बीच में हो गया, ये मैंने फोल्ड किया है। तो ये बीच से हम पहले कट लगा लेंगे। तो पहली तो बात का ये ध्यान रखना है आपको कि ये जो मैंने कट लगाई है इसके अंदर अंदर ही प्लेट आपको डालनी है, इससे इधर आपको नहीं लेके आनी है। एक बात तो ये ध्यान में रखनी है। और दूसरी बात जो होगी वो बताएंगे कि आप प्लेट जब डालते हो तो आप देखो जैसे इधर भी निकाल देते हो, किसी में आप इधर रख देते हो, मतलब बराबर प्लेटें नहीं डालते आप। एक साइड से तो जैसे बीच में रख दी प्लेटें, और दूसरी साइड से आप या तो बाहर की तरफ निकाल देते हो या फिर एक दो इंच अंदर की तरफ रख देते हो। उसी से हमारा जो poncha होता है वो एक पैर का घूम जाता है। तो इसके अंदर अंदर आप जो रखते हो, जो मैंने कट लगाई है इसके अंदर अंदर प्लेट गिरनी है, चाहे तो यहाँ तक गिरो कट लग, चाहे उससे अंदर तक गिरो। तो जहाँ आपने एक साइड ने प्लेट डाली है वहीं आप दूसरी साइड को प्लेट नाप के डालोगे। जितना मार्जिन इधर छोड़ोगे उतना ही मार्जिन आपको उधर छोड़ना होगा। ये बात आप ज़रूर ध्यान में रखें। दूसरी बात हमारी यहाँ से होती है, जो हम बीच का टाँका लगाते हैं मोहरी फोल्ड करके जो हम टाँका लगाते हैं, जैसे मोहरी है, मैंने रखनी है मोहरी छः इंच की या फिर साढ़े छः इंच या सात, जितनी भी आप अपने अकॉर्डिंग रखते हो उतनी मोहरी आप करते क्या हो, इस मोहरी को पकड़ के और लगाया निशान और सीधा टाका धर देते हो। ऐसा नहीं करना है। आपको करना है क्या, ये जो जोड़ है, जो कलियाँ और पल्ले, ये मैंने जोड़ रखे हैं, इनके जोड़ को मिलाते हुए रखना है। ऐसे इनके जोड़ों को पकड़ो और फिर आप इस पे निशान लगाओ। ये जोड़ मिलाने बहुत ज़रूरी होते हैं। अब ये देखो, ये जोड़ लगाओगे, आप पाँच ही बरोबर कर देते हो, उनका कोई मतलब नहीं होता। जोड़ बराबर मिलाओ और फिर आप इस पे निशान लगा के फिर सिलाई लगाओ। जो भी आपका कपड़ा एक्स्ट्रा निकलेगा वो कट हो जाएगा। बराबर आता है तो अच्छी बात है। तो ये देखिए, अब यहाँ पाँचे पर ही नहीं, अंदर से भी आपको ये जोड़ बिल्कुल बराबर मिलाना होगा और तब इस पे सिलाई लगाओ। तो देखो ये अंदर, ये बाहर कपड़ा एक्स्ट्रा निकलेगा, दोनों कलियाँ बराबर नहीं आएंगी। अगर आप इनको बराबर करोगे तो जोड़ बराबर नहीं आएगा, जोड़ बराबर नहीं आएगा तो आपकी सलवार घूम जाएगी। तो घूमने का रीज़न यही होता है, एक तो बेल्ट और दूसरा ये यहाँ से। तो ये जोड़ से ये जोड़ अच्छे से मिला के फिर आप इस पर जितना आपको मोहरी रखनी है उतना टाका आप इस पर लगा सकते हो। तो चलिए आपको मैं इसमें बेल्ट डालना बताऊंगी और कहाँ तक और कैसे डालेंगे। वैसे तो आप बेल्ट खुद भी डाल लेते हो, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार बताने की कोशिश करूँगी। ये देखिए, ये मैंने कम से कम डेढ़ इंच की दूरी तक मशीन चलाई है खाली, और यहाँ से मैं प्लेट इसमें डालना शुरू करूँगी। तो आप तब भी प्लेट डालें तो डायरेक्ट हाथ से नहीं डालें, इसमें कुछ ले सुई या फिर कोई सीख वगैरह कुछ भी लें और उससे डालें। बिल्कुल इक्वल प्लेटें डालें, कोशिश करें इक्वल ही प्लेटें डलती है। अगर आप सुई या सीख की मदद से डालोगे तो इक्वल ही डलेगी। तो हम ये प्लेटें डाल लेते हैं। वीडियो कट ना करें फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। ऐसी ऐसी वीडियो आपके लिए लाती रहूँगी। ये देखिए, ये कट से पहले ही हमारी प्लेटें ख़त्म हो जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, पहले हम इसको देख लेते हैं। जो हमारी बीच वाली कट है वहाँ पे हमने दो प्लेटें डालनी है, तो वहाँ तक हम देख लेते हैं नाप की।
तो चलिए हमारी प्लेटें कंप्लीट हो चुकी। कपड़ा इतना ही बचा है कि पीछे की तरफ और एक प्लेट डाल देंगे, एक इधर से डालेंगे और एक उधर से डाल देंगे, दो प्लेटें पीछे की तरफ। ये प्लेटें डालने का मतलब ये होता है कि हमारी जो सलवार है वो बैठे उठे तो खींचे नहीं, खिंचाव नहीं बने उसमें, ये इसके लिए डाली जाती है। अब देखिए फ्रेंड्स, जो मैंने कट लगाया था वहाँ उसके अंदर अंदर प्लेट डाली है और दो इंच अंदर ही रह गई। ये देखना, कट यहाँ है और प्लेटें हमारी यहीं ख़त्म हो गई, दो इंच का अंतर आ गया। तो इधर भी हम वही दो इंच छोड़ते हुए प्लेटें डालनी शुरू करेंगे। तो ये तो कट है और कट के आगे हम दो इंच और चलेंगे सीधे सिलाई लेके और फिर हम प्लेटें डालनी शुरू करेंगे ताकि हमारी सलवार घूमे नहीं। कारण यही होता है कि हम एक साइड को ज़्यादा प्लेटें डाल देते हैं, एक साइड को कम हिस्से में प्लेटें डाल देते हैं, उससे ही हमारी salwar ki Mohri घूम जाती है और एक ही घूमती है, क्योंकि एक ही गलत होती है, एक हिस्सा हमारा सही होता है। ये प्लेटें इधर भी डाल के हम प्लेट फिर आपको दिखाएंगे, नाप के दिखाएंगे कि हमें देखो स्टार्ट करी थी वहाँ से भी और जहाँ पे हमारी प्लेटें ख़त्म हुई है वहाँ तक बिल्कुल बराबर है। ये प्लेटें गिर गई। ये देखिए, अब दिखाएंगे आपको नाप के। ये देखिए, इधर से भी और इधर से भी, जहाँ से इस हिस्से पर मैंने प्लेटें शुरू की, की है वहीं से हमने दूसरे हिस्से पर प्लेटें शुरू की है और ख़त्म भी वहीं की है, बिल्कुल बराबर है। सूत भर भी इसमें कोई इधर उधर नहीं हुआ। तो ये बिल्कुल परफेक्ट दोनों अपनी जगह पर ही आएंगी, मोहरी बिल्कुल भी इधर उधर नहीं होगी। और अब दिखाते हैं आपको हम पाँचे से मोहरी पर से हम कैसे मोड़ेंगे, मो-, मोहरी को जो हम सिलाई लगाएंगे वो। ये देखिए, ये मैंने आपको पहले भी समझा दिया था और एक बार मैं फिर से बताती हूँ कि आप ये जोड़ है, कली वाला जो जोड़ है, इन जोड़ों को मिला के बिल्कुल मतलब पूरे जोड़ों को भी बीच से भी और ऊपर से नीचे से हर कहीं से जोड़ मिलाना है। जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकलेगा वो कट हो जाएगा और फिर आपको सिलाई लगानी है। Thank you for watching.